अब शराब से आपको लेकर चलते हैं नमक की तरफ और नमक से लेकर चलते हैं हल्दी की तरफ क्या आपको बता है कि इस समय भारत के 30 करोड परिवारों के साथ दुनिया के 80% लोग भारत में बना नमक नहीं बलकि भारत में बनी हल्दी खाते हैं दुनिया इसे golden spice of India यानि भारती मसालों का सोना कहती है सोने जैसा मसाला हल्दी को माना जाता है हमारे देश में धार्मिक अनुष्ठानों से लेकर शादियों और खाने पीने की चीजों में हल्दी का सबसे जादा इस्तिमाल होता है भारत में प्रतिविक्ती हल्दी की सालाना खपत 343 ग्राम है और आयूरवेद में भी हल्दी को सबसे बड़ी औशिधी का दरजा दिया गया ये सारी बाते हमने आपको इसलिए बताएं क्योंकि हल्दी में भी मिलावट होने लगी है नेदरलेंड्स के एक साइंस जर्नल ने अपनी नई स्टडी में ये दावा किया कि भारत की हल्दी में लेड की मात्रा 200 गुना तक ज्यादा है लेड सीसा नाम की वो नर्म धातू है जिसके कारण हर साल दुनिया में 55 लाख लोगों की मौत हो जाती है लेड खून में केल्शम की तरह वेवार करता है और ये हड्डियों के साथ चिपक कर जम जाता है जिससे गंभीर, हृदे रोग और फेफणों की बिमारी आपको हो सकती है इस स्टेडी में दिसंबर 2020 से मार्च 2021 के बीच भारत, पाकिस्तान, श्रिलंका और नेपाल के 23 बड़े शहरों से हल्दी के पुल मिलाकर 356 सेंपल्स इखटा किये गए जिन मेंसे 180 सेंपल्स हल्दी की जड़ों के थे और 116 सेंपल्स हल्दी के पाउडर के थे यानि साबुत हल्दी और हल्दी पाउडर दोनों के सेंपल्स लिए गए भारत के पटना और पाकिस्तान के कराची और पेशावर शहर से लिए गए सेंपल्स में लेड़ की मात्रा 200 गुना से ज्यादा मिली जबकि लखनव, चंडीगड, भुवनेश्वर, अमरिस, सर, चिन्नई और गुहाटी से लिए गए सेंपल्स में भी लेड़ की मात्रा तै मानकों से ज्यादा निकली एक ग्राम पिसी होई हल्दी में लेड़ की मात्रा 10 माइक्र ग्राम या उससे कम होनी चाहिए लेकिन गुहाटी की हल्दी में इसकी मात्रा 127 माइक्र ग्राम थी जिससे पता चलता है कि आप असल में हल्दी नहीं बलकि लेड़ खा रहे हैं और ये वही लेड़ है जो दुनिया में लोगों की अचानक होने वाली मौतों का एक बहुत बड़ा कारण माना जाता है दुनिया के जिन 80 करोड बच्चों के खून में लेड़ की मात्रा तैव मानकों से ज्यादा है उनमें 28 करोड बच्चे अकेले हमारे देश भारत में आज अगर आप ये सोच कर अपने बच्चों को हल्दी वाला दूद पिलाते हैं कि इससे उनकी इम्यूनिटी मजबूत होगी उनका शारिरिक विकास तेजी से होगा तो आप असल में बहुत बड़ी गलती कर रहे हमारे देश में भी आपने देखा होगा जब कोई बिमार ह पनाने के लिए इसमें एक केमिकल मिलाए जाता है जिसे लेड क्रोमेट कहते हैं इस केमिकल के कारण हल्दी में लेड की मात्रा ज्यादा हो जाती है और इस समय भारत के ज्यादातर शेहरों में जो हल्दी बाजारों में मिल रही है उसमें इसी मिलावट का पता चला है हमारे देश में जब COVID आया था तब लोगों ने अपनी immunity को मजबूत करने के लिए काढ़े के बाद सबसे ज़्यादा जो चीज भी वो था हल्दी वाला दूद लेकिन अब ये पता चल रहा है कि उसी COVID काल में भारत के अलग-अलग शहरों से हल्दी के जो सेंपल्स लिए गए उन में लेड की मात्रा बहुत ज्यादा पाई गई और ये कोई मामूली बात नहीं है ये बात इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जब ये सेंपल्स लिए गए ये COVID काल के आसपास के ही सेंपल्स है भारत के 30 करोड परिवारों के रसोई में हल्दी का हर दिन इस्तेमाल होता है भारत की हल्दी दुनिया के 160 देशों में निर्यात होती है जिससे भारत हर साल 2000 करोड रुपे कमाता भी है वर्ष 2018 में एक कुइंटल हल्दी की कीमत 6400 रुपे थी जो अब साड़े 11000 रुपे हो चुकी है और इसमें 80% की वर्दी हुई इससे पता चलता है कि लोग हल्दी के दाम भी ज्यादा दे रहे हैं और उनके साथ मिलावट वाला धोका भी हो रहा है और शायद यही कल्यूग है जहाँ अब हर चीज में मिलावट हो गई है और मिलावट का ऐक ही कारन है और वो है इनसान का लालच अब इनसान बेमानी से शॉर्टकट रास्ता अपना कर अमीर बनना चाहता है और वो ज्यादा मुनाफ़े के लिए किसी भी तरह की मिलावट करने से बचता नहीं ज्यादा मुनाफ़े के लिए वो किसी की भी जान ले सकता है किसी को भी धीमा जहर दे सकता है अब आप जल्दी से ये समझ लीजे कि हल्दी में होने वाली मिलावट को आप अपने घर में कैसे पकड़ सकते पहला अगर पानी में मिलाने पर हल्दी से गहरा पीला रंग निकलता है तो वो हल्दी असली नहीं है दूसरा अगर पानी में हल्दी पाउडर नीचे बैठने के बजाए उपर तेरता हुआ दिखे तो वो हल्दी भी नकली और मिलावती है और तीसरा असली हल्दी की पहचान ये है कि उसे हथेली पर रगड़ने से उसका हलका पीला रंग वहीं रह जाता है और इसे इस तरीके से भी आप असली और नकली हल्दी की पहचान अपने घर पर ही कर सकते